नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ तड़के वाली मूंग दाल की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इस दाल को बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक चौथाई कप मूंग दाल लिया और इसे आधे घंटे के लिए हमने भिगो करके रख दिया था। आप इस तरीके से ये दाल एक बार बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर हमने इस कप से एक कप मूंग दाल लिए थे और इसे हमने आधे घंटे के लिए भिगो करके रख दिया है। और अब हम इसे दो से तीन बार साफ पानी से धो करके छान लेंगे, जिससे कि इसका एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाए। यहाँ पर हमने इसे छान लिया और इसी तरीके से हम इसे रहने देंगे जिससे कि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। और अब दाल बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक कुकर गरम कर लिया, उसमें ऐड करेंगे एक चम्मच घी और घी को अच्छे से गर्म होने दें। जब घी खूब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा और जीरा के चटकने के बाद इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हींग और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे पाँच से छः बारीक कट की हुई लहसुन। इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे एक इंच ग्रेट किया हुआ अदरक, दो बारीक कट की हुई हरी मिर्च और इसे थोड़ा सा हम चला लेंगे। इसके बाद हमें इसमें ऐड करने हैं एक मीडियम साइज़ का बारीक कट किया हुआ प्याज। प्याज को जितना बारीक काट सकते हैं आप काट लें और इसे ऐड करने के बाद हम इसे तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका कलर हल्का गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। इस तरीके से लगातार चलाते हुए हमें प्याज को भूनना है। अब देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो चुका है। तो इस स्टेज पे हम इसमें अब ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और साथ में ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कि कलर बहुत ही बढ़िया आएगा और ये तीखी भी कम होती है। तो हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे एक छोटे साइज़ का बारीक कट किया हुआ टमाटर और टमाटर के सॉफ्ट होने तक हमें इसे पका लेना है। दो से तीन मिनट भुनने के बाद टमाटर हमारा अच्छे से गल चुका है। तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे मूंग दाल, जिसे हमने धो करके छान करके रखा था और मूंग दाल को भी हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। जब दाल को आप दो से तीन मिनट के लिए भुनेंगे तो इससे बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी। तो उस स्टेज तक हमें भुनना है।
दाल हमारी भून चुकी है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ज़रूरत के हिसाब से पानी। यहाँ पर हमने एक कटोरी पानी पहले ऐड किया और इसे मिक्स कर लेंगे। आप एक बार में इतना ही पानी ऐड करें जितने में कि दाल हमारी अच्छे से पक जाए। बहुत ज़्यादा पानी आप नहीं ऐड करें। तो यहाँ पर अभी हम आधी कटोरी पानी और ऐड करेंगे। हमने आधी कटोरी पानी और ऐड कर दिया और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे स्वादानुसार नमक। इसे मिक्स कर लेंगे और ढक्कन बंद करके तीन विसल आने तक इसे पकाएंगे। तीन विसल आ चुका है और जब कुकर हमारा ठंडा हो जाएगा तो हम इसे खोल करके देख लेंगे। दाल हमारी बहुत अच्छे से पक चुकी है, लेकिन ये अभी बहुत ही गाढ़ी है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो इसमें सीधे ठंडा पानी नहीं ऐड करेंगे, पहले अलग से पानी हम गर्म कर लेंगे, उसके बाद दाल में ऐड करेंगे। आप कभी भी ठंडा पानी सीधे दाल में नहीं ऐड करें, उससे टेस्ट चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर हमने एक बाउल में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है और जब ये पानी गर्म हो जाएगा तब थोड़ा-थोड़ा करके हम दाल में ऐड करेंगे। आप एक साथ पूरा पानी दाल में ऐड नहीं करें, इससे दाल हमारी पतली भी हो सकती है। तो इसकी कंसिस्टेंसी को देखते हुए हम पानी ऐड करेंगे। अभी थोड़ी दाल और गाढ़ी है तो थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड करेंगे। और पानी ऐड करने के बाद हाई फ्लेम पे एक बॉईल आने देंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। इस तरीके की दाल आपको रखनी है। ये ठंडा होने के बाद थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने ऐड कर दिए हैं थोड़ी सी बारीक कट किए हुए हरी धनिया और इसे दाल के साथ मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं दाल में उबाल आ गया है। तो अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और इसके बाद अब हमें इसके लिए तड़के की तैयारी करनी है। इसके लिए हमने एक तड़का पैन गरम कर लिया और इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच घी। और यहाँ पर हमने थोड़ा सा जीरा ऐड किया क्योंकि हमने पहले भी जीरा ऐड किया था। और जीरा के चटकने के बाद इसमें ऐड कर देंगे तीन सूखी लाल मिर्च और इसे अच्छे से चटकने देंगे। और जब ये मिर्च और जीरा हमारा अच्छे से चटक जाएगा तो इसे दाल में मिक्स कर देंगे।
और हमारी तड़के वाली मूंग दाल रेडी है। आप इसे रोटी या पराठे या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। बिल्कुल ढाबे या रेस्टोरेंट में हमें इसी तरीके का दाल मिलता है। तो आप इस दाल को एक बार ज़रूर बना करके ट्राई कीजिए। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।